A very good morning to all my dear friends. मैं हूं प्रशांत मावानी। I hope you all are doing good. आज 10th September 2020 है, दिन है थर्सडे। दिन की शुरुआत करेंगे इस लाइन के साथ, you can't win a game you don't play. अगर आपको किसी भी चीज़ में एक्सेल या फिर महारत हासिल करना है तो उस चीज़ को आपको बार बार कंसिस्टेंटली करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक अच्छे रनर बनना चाहते हैं, फिलहाल आप रनिंग बिल्कुल नहीं करते हैं और आपका सपना है कि आपको एक अच्छा रनर बनना है, तो आपको दौड़ने की शुरुआत करनी पड़ेगी। अगर आप एक अच्छे रीडर बनना चाहते हैं तो आपको रीडिंग की शुरुआत करेंगे। तो कोई भी चीज़, राइट, चाहे वो स्टडीज़ हो, एग्जामिनेशन है, व्हाटएवर it is, जब तक आप वो चीज़ करेंगे नहीं तब तक उस पर्टिकुलर चीज़ की शुरुआत नहीं होगी और बहुत सारे स्टेजेस में से जब आप गुजरेंगे तब जाकर आप पीक तक पहुंचेंगे। तो you can't win a game you don't play. StudyIQ की टीम ने मिलकर एक स्मार्ट कोर्स डिजाइन किया है। ये स्मार्ट कोर्स सिविल सर्विसेज की एग्जामिनेशन के लिए है। It covers your prelims as well as mains examination. ज्यादा जानकारी के लिए डाउनलोड करें हमारा मोबाइल एप्लीकेशन। आज हमारे टेबल के ऊपर हैं टोटल 6 इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए check out my Telegram channel. You can follow me on Facebook as well. बात करते हैं ई वोटिंग के बारे में। आज यहाँ पर हम कुछ जो ऐसे पॉइंट्स हैं जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं उनके ऊपर नज़र डालेंगे, क्योंकि जब तक हम नेगेटिव पॉइंट्स को आइडेंटिफाई नहीं करेंगे तब तक हम इनको इम्प्रूव नहीं कर पाएंगे, और जब ये इम्प्रूव हो जाएंगे तो होपफुली फ्यूचर में ई वोटिंग जो है वो हमारे देश में ई वोटिंग या फिर आप इसको रिमोट वोटिंग कह सकते हैं कि आप कहीं पर भी बैठकर अपना वोट जो है वो कास्ट कर सकें। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक आइडिया सामने रखा है, digitising the electoral infrastructure of India, और इसको लेकर एक ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस भी कंडक्ट की गई थी। ECI, Tamil Nadu e governance agency और आईआईटी मद्रास ने इस ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस में पार्ट लिया था। यहाँ पर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में भी बात की गई कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम रिमोट इलेक्शंस कंडक्ट करवा सकते हैं। ऑफ कोर्स रिमोट इलेक्शन जो मैंने आपको बताया कि कहीं पर भी बैठकर आप you know vote दे सकें या फिर पूरा एक डिजिटल इलेक्शन हो जाए, या फिर पार्शियल, कुछ जगहों पर डिजिटल नहीं मुमकिन है तो वहाँ पर ट्रेडिशनल तरीके से कई जगहों पर बैलेट पेपर्स आपको सेंड करने पड़ेंगे, कहीं जगह पर आपको ballot box with ballot papers, कहीं जगह पर ईवीएम्स काम करेंगे, और कुछ ऐसी जगहें हो सकती हैं जहां पर हम ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के माध्यम से या फिर कोई भी दूसरी टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम ई वोटिंग कर सकें। और धीरे धीरे करके फिर फ्यूचर में ऐसा हो सकता है कि हम अपने मोबाइल फ़ोन से या फिर घर बैठकर किसी भी डिवाइस से हमारा वोट जो है वो कास्ट कर सके। ऐसा फ्यूचर डेफिनेटली पॉसिबल है। फ़िलहाल हमारे पास उसके राइट एनवायरनमेंट नहीं है या फिर हम कह सकते हैं कि राइट उसके सॉल्यूशन नहीं है, लेकिन हम इस फेज़ में से गुजर रहे हैं, डिस्कशन चल रही है।
तो बहुत ही ब्रीफली मैं आपको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में बताना चाहता हूँ। देखिए, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जो है इसके ऊपर बहुत सारे वीडियो लेक्चर्स हमारी चैनल के ऊपर भी अवेलेबल हैं। टेड टॉक नाम का जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पर भी आपको मिल जाए। तो यूट्यूब पर जाइए, इंटरनेट पर जाइए, अगर आपको इसको और ज़्यादा गहराई से समझना है तो। बेसिक अंडरस्टैंडिंग की बात करें जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए रिक्वायर्ड है, तो blockchain is a distributed ledger of information which is replicated across various nodes on peer-to-peer network for purpose of ensuring integrity and verifiability of data stored on a ledger. एक लेजर, एक लेजर यानी कि एक प्रकार की किताब जो होती है तो उसको कहते हैं लेजर, जिसमें हम चीज़ों को नोट करते हैं। तो एक प्रकार का ऑनलाइन या फिर एक ई लेजर है और इंफॉर्मेशन का एक लेजर है और हर एक को इसका एक्सेस रहता है इस लेजर का। इसको आपको ऑफ कोर्स जो प्रोग्राम डिज़ाइनर्स हैं तो वो इसको पूरा डिज़ाइन करेंगे और इस हिसाब से ये काम करेगा। I have one infographic. मान लीजिए कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के माध्यम से आपको कोई ट्रांजैक्शन करना है। जनरली ब्लॉकचेन का इस्तेमाल जो है वो आजकल मीन्स जब से ये आया है तो बिटकॉइन जो क्रिप्टो करेंसी जो हम कहते हैं तो उसके लिए ब्लॉकचेन का इस्तेमाल किया जाता है। फिर कुछ ऐसी कंपनीज़ हैं जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स करती हैं, जो जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं तो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स ब्लॉकचेन के माध्यम से डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। कुछ कंपनीज जो हैं वो सप्लाई चेन नेटवर्क को, सप्लाई चेन यानी कि आपका माल सामान कहाँ पर पहुँचा, आपका कस्टमर जो है उन तक पहुँचा, कब पहुँचेगा, आपके सप्लायर्स जो हैं मल्टीपल सप्लायर्स हैं तो कौन सा प्रोडक्ट कहाँ पर है, किस स्टेज में है, ट्रक में लोड हो गया नहीं, ये सारी चीज़ें इसका इस्तेमाल भी किया जा सकता है और बहुत सारी कंपनीज कर रही हैं। तो बहुत ही ब्रीफली अगर मान लीजिए आपको कोई ट्रांजैक्शन करना है तो आप रिक्वेस्ट करेंगे, फिर एक ब्लॉक तैयार हो जाएगा, उसमें आपके ट्रांजैक्शन की सारी डिटेल हो जाएगी, फिर ये ब्लॉक जो है ये ब्रॉडकास्ट किया जाएगा नेटवर्क में, अप्रूवल मिल जाएगा, अप्रूवल के बाद ये ब्लॉक जो है वो चेन में ऐड किया जाएगा और उसके बाद ट्रांजैक्शन जो है वो कंप्लीट किया जाएगा। इसके कुछ बेनिफिट्स हैं, की फीचर्स हैं, जैसे कि इसको करप्ट नहीं किया जा सकता, ये डिसेंट्रलाइज्ड हैं, सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी रहती है इसकी, डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर हैं, हर एक के पास इन्फॉर्मेशन पहुंच जाएगी, कंसेंसस से चीज़ें काम करती हैं इसमें। अगर किसी को डाउट लगता है कि ये कुछ गलत ट्रांजैक्शन है या फिर कुछ गलत हो रहा है तो फिर उसको बंद किया जा सकता है, एलिमिनेट किया जा सकता है और चीज़ों को थोड़ा फास्ट तरीके से हम कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, और ज़्यादा चीज़ें आपको इसके बारे में जाननी है तो कुछ वीडियोस इसके बारे में देख लीजिएगा, कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको इसके बारे में, ब्लॉकचेन के बारे में डेफिनेटली होनी चाहिए। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं ई वोटिंग के बारे में। तो रिमोट वोटिंग के डेफिनेटली बहुत सारे बेनिफिट्स हैं और बहुत सारे आर्ग्यूमेंट्स भी हैं कि हमें इसके ऊपर आगे बढ़ना चाहिए। हमने इससे पहले की डिस्कशन, जो तीन चार दिन पहले की ही डिस्कशन जो थी हमारी, तो उसमें हमने माइग्रेंट्स के बारे में बात की थी कि हमारे देश में कितने करोड़ों लोग जो हैं वो अपने गांव को छोड़कर शहर या फिर दूसरे राज्यों में या फिर एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाकर काम करते हैं। तो एक दिन के लिए वो वापस आकर वोट देकर वापस जाए तो इतना खर्च वो अफोर्ड नहीं कर पाते। तो अगर ई वोटिंग की फैसिलिटी है तो डेफिनेटली ये सारे लोग जो हैं वो भी इलेक्शन में पार्ट ले पाएंगे, फिर एन आर आईज पार्ट ले पाएंगे, फिर हमारे बहुत सारे जवान जो हैं डिफ़िकल्ट टेरेन में हैं, तो वो भी वहाँ पर बैठकर वोट दे पाएंगे। तो इसके बहुत सारे ऐसे बेनिफिट्स हैं, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन कुछ सिक्योरिटी कंसर्न्स भी हैं, कुछ चिंता के ऐसे विषय हैं जिसके ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए। जैसे कि senior deputy election commissioner Sandeep Saxena साहब ने यह बताया कि अगर हम ऐसी कोई चीज़ का इस्तेमाल भी करते हैं ब्लॉकचेन के माध्यम से, तो भी ऐसा नहीं है कि आप घर बैठकर वोट दे पाएंगे, आपको एक पर्टिकुलर जगह पर तो आना ही पड़ेगा। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कोई एक ऐसा बूथ क्रिएट किया है तो वहाँ वहाँ तक आपको फिजिकली जाना पड़ेगा। फिर आपके बायोमेट्रिक एट्रीब्यूट्स जो हैं वो लिए जाएंगे, वेरीफाई किया जाएगा कि आप वही व्यक्ति हैं या नहीं। तो चलो, इसमें भी कोई गलत बात नहीं, क्योंकि हम बहुत सारी जगहों पर बायोमेट्रिक का इस्तेमाल आजकल करने लगे हैं। लेकिन इसके कुछ हर्डल्स भी हो सकते हैं जो मैं अभी आपके साथ डिस, डिस्कस करूंगा। Digitization and interconnectivity introduce additional points of failure external to processes which exists in the present day. मान लीजिए कि आपकी आपने पूरा ये ब्लॉकचेन का प्लेटफॉर्म क्रिएट कर दिया है, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी चली गई तो क्या करेंगे, इंटरनेट फेल हो गया तो क्या होगा। तो ऐसे कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जो और ज़्यादा चैलेंजेस ऐड कर सकते हैं। इसके बारे में भी हमें सोचना चाहिए अगर हमें सीमलेस एक इलेक्शन कंडक्ट करवाना है तो। फिर ब्लॉकचेन के बारे में ये बताया जाता है कि ब्लॉकचेन क्रिएट करने के लिए आपको इसका प्रॉपर क्रिप्टोग्राफिक प्रोटोकॉल जो है वो तैयार करना पड़ता है। अगर इसमें थोड़ी भी चूक हो गई तो फिर ये हो सकता है कि कोई भी डेटा देख पाएगा किसने किसको वोट दिया, ये सारी चीज़ें जो हैं वो पता चल सकती हैं। रशिया की बात करें तो रशिया में एक मीडिया आउटलेट है, उन्होंने ये बताया कि रशिया में जो ये ऑनलाइन या फिर एक ई वोटिंग कंडक्ट किया गया तो उसमें ब्लॉकचेन में कुछ इश्यूज थे, फ्लो थे, ये क्रिप्टोग्राफिक प्रोटोकॉल्स में कुछ इश्यूज थे और इसकी वजह से किस व्यक्ति ने किया, किसको वोट दिया, ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारा डेटा जो है वो बहुत सारे लोग एक्सेस कर पा रहे थे। फिर जो अटैकर्स होते हैं, हैकर्स हैं या फिर कोई दुश्मन देश हैं, तो वो बायोमेट्रिक एट्रीब्यूट्स को क्लोन भी कर सकते हैं, राइट। आपका बायोमेट्रिक चलेगा नहीं और फिर कोई और जाकर आपके बायोमेट्रिक को यूज़ करके वोट दे सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि डेटा को डायरेक्टली चुरा लिया और फिर क्लोन करके you know गलत इस्तेमाल हुआ, तो ये भी एक चैलेंज है जिसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। फिर फिजिकल इम्प्लांट्स, आपके जो डिवाइसेस हैं उसमें कुछ ऐसे चिप ऐड किए जा सकते हैं या फिर कुछ ऐसे ऐसे कोई फिजिकल चिप या ऐसी कुछ चीज़ ऐड की जा सकती है जिससे उसको कंट्रोल किया जा सकता है। सॉफ्टवेयर के इश्यूज हो सकते हैं, हैक हो सकता है, हैकर्स जो हैं ये ट्रैफिक को डाइवर्ट कर सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं और जितने लेयर्स हम ऐड करेंगे उतने ज़्यादा इश्यूज, हर एक लेयर पर एक लेयर है उसके ऊपर दूसरा लेयर, तो इसके इश्यूज, फिर इसके इश्यूज, और एक लेयर ऐड होगा, फिर external issues like electricity failure, internet failure. तो यहाँ पर मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि हमें ई वोटिंग के बारे में सोचना ही नहीं चाहिए। What I am saying is कि ये सारे चैलेंजेस को हमें सॉल्व करना पड़ेगा, तब जाकर हमें एक प्लेटफॉर्म मिलेगा। लेकिन definitely I I I I strongly believe कि इसके ऊपर हमें काम करना ही चाहिए। आगे बढ़े उससे पहले डियर फ्रेंड्स, लेक्चर को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर ज़रूर करें। वीडियो पसंद आता है then hit the like button और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर बात करते हैं डिजिटल डिस्कनेक्ट के बारे में। अभी एक सर्वे कंडक्ट किया गया था बाय एनएसओ, इसका नाम है हाउस होल्ड, ये पूरा रिपोर्ट है, रिपोर्ट का नाम है household social consumption on education in India. ये 2017 और जु, जुलाई 2017 से लेकर जून 2018, एक साल का ये डेटा है। और उसमें हमें देखने को मिलता है कि बहुत सारे हमारे राज्यों में कंप्यूटर और इंटरनेट का एक्सेस जो है वो बहुत कम है और एक बहुत बड़ा डिवाइड है। कुछ राज्यों में, कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में ज़्यादा हैं तो कुछ जगहों पर ना के बराबर हैं। हमारे देश ने 2004 में एक ब्रॉडबैंड पॉलिसी इश्यू की थी, लेकिन आज भी डिजिटल काज्म जो है, डिजिटल काज्म यानी कि एक प्रकार की खाई, एक प्रकार की दरार आप कह सकते हैं कि जैसे मैंने आपको बताया कि कुछ लोगों के पास, कुछ हाउस होल्ड के पास, हर एक व्यक्ति के पास स्मार्टफोन है, हर एक व्यक्ति के पास लैपटॉप है, हर एक व्यक्ति के पास टैबलेट कंप्यूटर है, लेकिन कुछ ऐसे गांव हैं जहां पर एक भी व्यक्ति के पास कंप्यूटर नहीं है। तो ये दरारें जो हैं, ये खाई जो हैं, ये बहुत बड़ी है। डिजिटल डिवाइड जो है ये बहुत बड़ा है हमारे देश में। और पेंडेमिक हुआ, उसके बाद जो लॉकडाउन हुआ, तो सबसे ज़्यादा नुकसान अगर किसी का हुआ है तो स्टूडेंट्स का हुआ है, खास करके बे सारे स्टूडेंट्स जो गांव में हैं, इलेक्ट्रिसिटी का इश्यू है, यानी कि ट्वेंटी फोर बाई सेवन इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, इंटरनेट है लेकिन कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है या फिर नहीं है इंटरनेट का एक्सेस, तो इन सारे बच्चों की पढ़ाई तो पूरी वेस्ट हो गई। वे सारे बच्चे जिनको ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं तो उनकी पढ़ाई जो है वो चल चल रही है या फिर अच्छी अच्छी गई है, नहीं गई है, we can not say that, उसके ऊपर सर्वे किया जा सकता है, लेकिन रीजनेबली स्पीकिंग वो थोड़े बिजी रहे compare to those other students जिनके पास ये सारी फैसिलिटीज़ नहीं है। अब अगर हम इस रिपोर्ट को देखें तो देखिए अर्बन और रूरल एरिया, ये दिल्ली का जो अर्बन रूरल, इसी प्रकार से हिमाचल प्रदेश, केरला का अगर हम ओवरऑल सर्वे निकालें तो पता चलता है कि वहाँ पर 50% से भी ज़्यादा लोकेशंस में इंटरनेट की कनेक्टिविटी अच्छी है। पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड की बात करें तो 40% से थोड़ा ज़्यादा है यहाँ पर। उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और कर्नाटका में 20% से भी कम एक्सेस है। ये टेक्नोलॉजी या फिर आप इक्विपमेंट और इंटरनेट दोनों को साथ में लेकर डिस्कस कर सकते हैं कि कुछ राज्य बहुत अच्छा परफॉर्म करें, कुछ मीडियम और कुछ की सिचुएशन बहुत ही ख़राब है। रूरल ओडिशा की बात करें, rural Madhya Pradesh, rural Telangana, rural Karnataka, West Bengal, तो वहाँ पर 5% से लेकर 10% नेट की कनेक्टिविटी है।
तो आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि वहाँ पर हम बच्चों को कैसे डिजिटली पढ़ाएंगे। दैट इज़ नॉट पॉसिबल, क्योंकि वहाँ पर ये बेसिक फैसिलिटी ही नहीं है। और फिर जैसे मैंने आपको बताया, जो हम ब्लॉकचेन के बारे में बात करते थे, रिलायबिलिटी का प्रॉब्लम है कि आपको कॉन्स्टेंटली twenty four by seven three sixty five days एक प्रॉपर इंटरनेट की स्पीड मिले, और इसी के साथ साथ आपको you know electricity twenty four by seven three sixty five days available होनी चाहिए, तब जाकर इसके मैक्सिमम बेनिफिट्स आप उठा सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने इंडिपेंडेंस डे को एड्रेस करते हुए बताया था कि भारत में ऑप्टिकल फाइबर केबल के माध्यम से आने वाले हज़ार दिनों में हर एक गांव को कनेक्ट किया जाएगा। तो ये एक बहुत ही अच्छा एम्बिशन है, नो डाउट अबाउट इट। 2011 की बात है कि 2011 में भी सरकार ने ऐसा ही एक लक्ष्य रखा था, नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क के माध्यम से एडमिनिस्ट्रेशन को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए, एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटीज़ को इंक्रीज़ करने के लिए, और ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का स्ट्रक्चर जो है इसका इस्तेमाल करते हुए गांव-गांव तक optical fibre, national optical fibre network create किया जाएगा। लेकिन उसमें बहुत सारे हर्डल्स हमें देखने को मिले। अब 1000 दिन में अगर एक हर एक गांव को अगर ऑप्टिकल फाइबर केबल से कनेक्ट किया जाता है तो that's a good thing, no doubt. लेकिन सिर्फ इंटरनेट से कुछ नहीं होता, आपको इक्विपमेंट्स भी चाहिए। इक्विपमेंट्स बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे परिवार ऐसे हैं जो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। तो इसका भी सॉल्यूशन याद दिलाना चाहूँगा। कुछ दिनों पहले हमने डिस्कस किया था कि जो डेस्कटॉप हैं, जो कंप्यूटर्स, बहुत सारी कंपनीज अब ज़्यादा लैपटॉप्स का इस्तेमाल कर रही हैं क्योंकि उनके बहुत सारे लोग जो हैं वो घर पर बैठकर काम कर रहे हैं। तो पुराने जो डेस्कटॉप हैं, पुराने जो कंप्यूटर्स हैं, तो उनको रिफर्बिश करके you know N G Os के माध्यम से, गवर्नमेंट के माध्यम से इनको डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है, डोनेट किया जा सकता है। इसके साथ साथ स्मार्टफोन या फिर टैबलेट्स, तो ऐसे डिवाइसेस जो हैं उनकी लाइफ साइकिल कम होती है कंपेयर टू कंप्यूटर, कि एक डेस्कटॉप जो है वो 2-3 साल तक आप यूज़ करेंगे। स्मार्टफोन और टैबलेट जो हैं वो जनरली कंपनीज जो हैं वो 1 साल 2 साल में अपग्रेड कर देती हैं, तो इनकी लाइफ साइकिल थोड़ी कम होती है, तो इनको भी रिफर्बिश करके डोनेट किया जा सकता है। तो ऐसे मैंने मैंने आपको कार का एग्जांपल भी दिया था, याद है कि भारत में जो नई कार की इंडस्ट्री है उससे बड़ी है सेकंड हैंड कार की इंडस्ट्री, और धीरे धीरे स्मार्टफोन और टैबलेट की भी यही सिचुएशन हो रही है कि नए और नए और ब्रांड न्यू स्मार्टफोन्स और टैबलेट्स की जगह पर सेकंड हैंड स्मार्टफोन और टैबलेट्स जो हैं इनकी मार्केट धीरे धीरे बड़ी होती जा रही है। तो ये चीज़ पॉसिबल है, इसके माध्यम से हम इक्विपमेंट्स को डिलीवर कर सकते हैं, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी और इंटरनेट के ऊपर भी हमें फोकस करना होगा। और यहाँ पर जो एनएसओ का डेटा है इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। हर एक डिस्ट्रिक्ट को इसमें अलग से देखा जा सकता है कि एक डिस्ट्रिक्ट में आपको कितने इक्विपमेंट का क्या लेवल है उस डिस्ट्रिक्ट का, उस हिसाब से एक एक डिस्ट्रिक्ट को देखकर उस हिसाब से हमें उसके ऊपर एक्शन लेनी होगी, तब जाकर ये डिजिटल डिवाइड जो है, ये खाई जो है वो कम होगी या फिर ख़त्म हो जाएगी।
फिर एक छोटी सी अपडेट है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ पर। अननेसेसरी पॉज, कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है वो हर एक देश को चाहिए, हर एक व्यक्ति ने कभी ना कभी तो प्रार्थना की ही होगी या फिर एक इच्छा व्यक्त की होगी कि जल्द से जल्द अब ये वैक्सीन मिल जाए ताकि हमारी जो एक आज़ादी है, जो जीवन जीने की एक जो खुशी थी, जो एक मज़ा था, वो कहीं ना कहीं इस पेंडेमिक ने छीन लिया है। बहुत सारी चीज़ें हम नहीं कर पा रहे हैं, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस हैं और अब नॉट ऑफिशियल रिस्ट्रिक्शंस, लेकिन कुछ प्रोटोकॉल्स आपको फॉलो करने पड़ते हैं, वरना कोरोना वायरस जो है वो हमें इन्फेक्ट कर सकता है, as we all know, right. लेकिन यही जो एक रेस जो चल रही है अलग-अलग देशों के बीच में और लोगों की जो एक्सपेक्टेशन है, अब ये एक्सपेक्टेशन धीरे-धीरे अनरियलिस्टिक होती जा रही है। बहुत सारे देश तो ये करना चाहते हैं कि फेज़, जो तीन फेजेस होते हैं, फेज़ वन, टू और थ्री, जनरली सालों लग जाते हैं एक दवाई को ये सारे फेजेस में से गुजरने, और ख़ास करके थर्ड फेज जो है वो बहुत ही क्रिटिकल होता है, बहुत ही एक लेंथी होता है और उसके बाद बहुत सारी टेस्ट की जाती है और फाइनली उसको अप्रूवल मिलता है। लेकिन बहुत सारे देश जो हैं ये सारी चीज़ों को बाईपास करना चाहते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं पॉलिटिकल डिविडेंड्स, पॉलिटिकल या फिर राजकीय लाभ इसमें जुड़े हुए हैं। यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं कि थर्ड नवंबर से पहले दवाई मिल जाए। थर्ड नवंबर को वहाँ पर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होने वाले हैं, तो अगर थर्ड नवंबर हम ऑलरेडी टेंथ सितंबर में है, तो ही इज़ टॉकिंग व्हाट आने वाले कुछ ट्वेंटी थ्री डेज के अंदर अगर दवाई मिल गई तो इलेक्शन के ऊपर उसका एक बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट, उनके लिए बहुत ही एक पॉजिटिव इम्पैक्ट हो सकता है। जस्ट इमेजिन कीजिए कि वैक्सीन लॉन्च की भी जाती है और डिस्ट्रीब्यूट भी की जाती है और उसके बाद पता चले कि एक दो साल के बाद इसकी साइड इफ़ेक्ट लोगों के शरीर में हमें देखने को मिली, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? हमारे देश में भी आईसीएमआर ने कंट्रोवर्सी क्रिएट की थी कि फिफ्टींथ अगस्त को वो लॉन्च कर देंगे ये कोवैक्सीन को। रशिया ने जो एक स्पुतनिक फाइव लॉन्च किया है तो इसका फेज़ थ्री फ़िलहाल एक बड़े लेवल पर चल रहा है। लैंसेट ने भी बताया है कि रशिया की जो ये वैक्सीन है ये सेफ़ है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन सेवेंटी एटी लोगों के ऊपर अगर आपने इसको टेस्ट किया तो इससे कुछ प्रॉपर साबित नहीं होता आपको। अलग अलग देशों में बेसिकली एक दवाई जो है वो ब्राज़ील के व्यक्ति को दी जाए, चाइना के व्यक्ति को दी जाए, भारत के व्यक्ति को दी जाए, अंगोला अफ्रीका के एक व्यक्ति को दी जाए, तो हर एक के ऊपर इसकी इम्पैक्ट होनी चाहिए, हर एक को ये रिपेयर कर सके ऐसी होनी चाहिए।
तो ये चीज़ करने के लिए आपको फेज़ थ्री के जो ट्रायल्स हैं वो एक लंबे टाइम तक करने पड़ेंगे, वरना फिर मार्केटिंग, पैसे कमाने के चक्कर में, या फिर ये राजकीय लाभ जो हैं उसको बटोरने के चक्कर में, या फिर जो एक कहते हैं जिंगोइज्म, जिंगोइज्म यानी कि एक प्रकार का अंधराष्ट्रवाद या फिर अंधराष्ट्रीयता, you know कि हमारे देश ने सबसे पहले इस मेडिसिन को निकाला, वैक्सीन को निकाला, तो ये जो एक चीज़ चल रही है, ये सारी चीज़ों से नुकसान जो है वो हमारा ही होगा। तो एक अच्छा डिसीजन लिया है बहुत सारी कंपनीज ने, इसमें एस्ट्राजेनेका और दूसरी आठ कंपनीज जो वैक्सीन बना रही हैं, उन्होंने ये बताया कि हम तब तक गवर्नमेंट के पास या फिर रेगुलेटरी अथॉरिटी के पास नहीं जाएंगे जब तक हमें हमारी जो वैक्सीन है उसका पूरा सेफ्टी का डेटा ना मिल जाए, एफिकेसी का डेटा ना मिल जाए, तब तक हम अप्लाई नहीं करेंगे। तो ये एक बहुत ही अच्छा, ये एक नेसेसरी पॉज है। फिर बीटी कॉटन के बारे में बात करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं इस पर्टिकुलर आर्टिकल में। ये एक्ट, ये आर्टिकल जो है वो लिखा है सुजाता बिरावन, मैडम सुजाता बिरावन जो हैं वो एक साइंटिस्ट हैं और बहुत आर्टिकल्स मीन्स the Hindu newspaper में उनके आर्टिकल्स प्रिंट किए जाते हैं। मैंने दूसरे न्यूज़पेपर में तो कभी उनके आर्टिकल्स को पढ़ा नहीं है, लेकिन एक लंबे टाइम से मैं इनके आर्टिकल्स को पढ़ता आया हूँ and I must say I am a big fan. उनकी उनकी जो राइटिंग की जो एक स्टाइल है, बहुत ही डिफ़िकल्ट चीज़ों को वो बहुत ही सिंपल भाषा में लिख लेती हैं और ये एक you know एक अच्छे राइटर की एक निशानी होती है कि डिफ़िकल्ट चीज़ों को आप इजीली प्रेजेंट करें। इजी चीज़ों को डिफ़िकल्ट बनाने से अच्छे राइटर नहीं बनते कोई राइट, कोई भी डिफ़िकल्ट या फिर कोई भी चीज़ को आप इजीली कह सके, कन्वे कर सके, that is the most important thing as far as I know. तो एनवायरनमेंट के ऊपर, क्लाइमेट चेंज के ऊपर सुधा सुजाता जी जो हैं वो बहुत सारे आर्टिकल्स लिखते हैं। तो आज का जो आर्टिकल है ये बीटी कॉटन के साथ जुड़ा हुआ है। क्या आपको पता है कि कॉटन जो है वो हमारे देश में हज़ारों सालों से उगाया जा रहा है और इसमें से हम फैब्रिक्स भी बना रहे हैं। मोहनजोदड़ो में तीन हज़ार बी सी ई, यानी कि हम बात करें आज से अगर आप काउंट करें तो पाँच हज़ार साल पहले BT, not BT sorry, cotton fabric हमें मिले हैं। मेहरगढ़ नाम की जो जगह है पाकिस्तान में, तो वहाँ पर फाइव थाउजेंड बी सी यानी कि आज से सात हज़ार साल पहले भी कॉटन का इस्तेमाल होता था। और एक ऐसा वक्त था जब Greece, Rome, Persia, Egypt, Assyria और दूसरे एशिया के पार्ट्स में भारत का कॉटन जो है उसको एक्सपोर्ट किया जाता था। ट्वेंटियथ सेंचुरी तक हमारे देश में जो कॉटन की वैरायटी थी वो थी देसी वैरायटी। हमारे देश की जो एक ओरिजिनल जो कॉटन के सीड्स थे उनको ही हम यूज़ करते थे और एक इतने हज़ारों सालों से, लगभग सात हज़ार सालों से इसका इस्तेमाल यहाँ पर होता रहता था।
नाइनटीन नाइन्टीज़ में फिर आए हाइब्रिड वेराइटीज़। हाइब्रिड वेराइटीज़ के लिए आपको और ज़्यादा फर्टिलाइज़र्स की आवश्यकता है और ज़्यादा पेस्टिसाइड्स की आवश्यकता होती है। तो किसानों का खर्च जो है, जिसको कई बार इनपुट कॉस्ट कहा जाता है, इनपुट कॉस्ट यानी कि किसी भी चीज़ को, कोई भी चीज़ आपको प्रोड्यूस करनी है, क्योंकि मैनेजमेंट मेरा बैकग्राउंड है तो this will help you understand. ये है इनपुट, ये है प्रोसेस और ये है output. Output, process and input, IPO. Input यानी कि आपका रॉ मटेरियल, जो भी चीज़ें आपने ऐड की, फिर उसके बाद आप कुछ प्रोसेस करेंगे इसके ऊपर और फाइनली आपका फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा। तो इनपुट कॉस्ट में पेस्टिसाइड और फर्टिलाइजर्स का अगर आपको ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ रहा है, यानी कि आपका खर्च जो है इनपुट कॉस्ट बढ़ रहा है। फिर हाइब्रिड वैरायटी जो है वो दूसरे देशों में डेवलप की गई है, वहाँ पर वहाँ के क्लाइमेट, वहाँ के एनवायरनमेंट, वहाँ की मिट्टी एक्सेट्रा और वहाँ पर होने वाले कीट, तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रख के उनको बनाई है। फिर यहाँ पर आकर थोड़ा बहुत कस्टमाइजेशन या फिर कॉपी पेस्ट किया जाता है और फिर पता चलता है कि लोकल जो कीट हैं उसके सामने ये हाइब्रिड वैरायटी टिक नहीं पाते, तो और ज़्यादा फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड और फिर सॉइल पोल्यूशन भी इससे होता है। बहुत सारे ऐसे पेस्ट भी हैं जिनके नाम आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं। 2002 में फिर अमेरिकन वैरायटी भी इंट्रोड्यूस की गई और अमेरिकन वैरायटी भी इतनी खास नहीं चली, और फिर बीटी कॉटन को इंट्रोड्यूस किया गया 2002 में। बीटी कॉटन को यूज़ करते हुए आज हमारे देश में कुछ 18 इयर्स, लगभग 20 साल, दो दशक आप कह सकते हैं, हो चुके हैं। और इसको एक पेनिशिया यानी कि एक रामबाण इलाज माना जाता था कि बीटी के आने से सारे प्रॉब्लम्स जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, भारत में कॉटन जितना भी आप उगाना चाहे उगा पाएंगे और किसान जो हैं उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा एंड थिंग्स लाइक दैट. लेकिन फिर थरो अगर एनालिसिस किया जाए बीटी के बारे में, बहुत सारी अच्छी बातें भी, पॉजिटिव चीज़ें भी आपको पढ़ने को मिलेगी। लेकिन के आर क्रांति और ग्लेन डेविस स्टोन, इनने मिलकर एक रिसर्च की, पिछले 20 सालों का डेटा उन्होंने एनालाइज किया, अलग अलग स्टेट का डेटा एनालाइज किया, पूरा थरो रिव्यू किया। एक नेचर प्लांट्स नाम की एक जर्नल है, उसमें उन्होंने ये अपनी रिसर्च पब्लिश की और पता चला कि बीटी का एकरेज जो है 2003 की बात करें तो 2003 में टोटल जितनी जगहों पर कॉटन उगाया जाता है उसका 3.4% में ही कॉटन, ये बीटी कॉटन जो है वो उगाया जा रहा था। और 2002-3 में कॉटन का प्रोडक्शन जो है वो 61% ज़्यादा हुआ ओवरऑल, ये पूरा जो एरिया है उसमें 61% प्रोडक्शन ज़्यादा हुआ। तो सिर्फ एक छोटे से एरिया में बीटी को पैदा करने से इतना ज़्यादा नहीं हुआ है, यानी कि जो नॉर्मल वेराइटीज़ थी उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, लेकिन बताया जाता है कि बीटी का अच्छा रहा है या फिर लगता है ऐसा कि बीटी का है अच्छा। फिर 2005 में 15.7% जगहों पर बीटी था।
उस साल में टू थाउजेंड नाइन्टी परसेंट जो 2002 का लेवल था उससे 90 परसेंट ज़्यादा प्रोडक्शन हुआ। तो अगेन बीटी इसके पीछे मेन रीज़न नहीं है। गुजरात में 2003 की बात करें तो 138 परसेंट जितना सर्ज हुआ टोटल प्रोडक्शन में, लेकिन बीटी का इस्तेमाल सिर्फ 5 परसेंट पर ही किया जा रहा था। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान की भी ऐसी ही स्टोरीज़ हैं और रियलिटी ये है कि गुजरात में इरिगेशन यानी कि सिंचाई की फैसिलिटी और फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल किसानों ने ज़्यादा किया, ना कि बीटी का। इसकी वजह से प्रोडक्शन जो है ये 138 परसेंट इंक्रीज़ हुआ। और बीटी के आने से 2018 में एक किसान जो है पर हेक्टर 23.58 डॉलर का खर्च कर रहा है, इन, इनका इनपुट कॉस्ट बढ़ रहा है। तो ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने लैब में किसी चीज़ को टेस्ट किया है तो वो फील्ड में भी वही परफॉर्मेंस देगी, क्योंकि रियल वर्ल्ड में बहुत सारे अलग अलग चैलेंजेस हो सकते हैं, लोकल सॉइल, इरिगेशन की कंडीशन, पेस्ट किस किस प्रकार के हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं अगर इसको देखा जाए, जो डेटा हमारे पास है उसको देखा जाए तो ऐसा कोई ख़ास फ़ायदा बीटी का हमारे देश में नहीं हुआ है। और बेस्ट चीज़ जो हम कर सकते हैं वो है देसी वैरायटी को फिर से हम इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, फिर से इसका एरिया जो है वो एक्सपांड कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए गवर्नमेंट को किसानों को सपोर्ट करना पड़ेगा, सीड्स और ये सारी चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट करनी पड़ेगी, तो उनका इनपुट कॉस्ट भी कम हो जाएगा। रीथिंकिंग द डिफेंस डॉक्ट्रिन. और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ कि देसी वैरायटी जो है वो बहुत सारे पेस्ट जो हैं यहाँ पर के जो लोकल कीट हैं तो उनसे प्रोटेक्टेड होती हैं, you know, उनसे, और फर्टिलाइज़र और इन सारी चीज़ों का कम इस्तेमाल करेंगे तो सॉइल पोल्यूशन भी ना के बराबर या फिर नहीं होगा। Rethinking the defence doctrine easy to understand है, ये चाइना और इंडिया के ऊपर लिखा गया एक आर्टिकल है। यहाँ पर यह बताया है कि चाइना की आर्मी हमारे देश के एक एरिया में पहुँच गई, फिर भी हमें पता नहीं चला, तो ये एक साइन है, वार्निंग इंटेलिजेंस सिस्टम जो है ये फेल हुई। या फिर ऐसा हो सकता है कि इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट ने तो डेटा प्रोवाइड किया, लेकिन मिलिट्री और गवर्नमेंट जो है इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं ले पाई। चाइना का वैसे एक नेचर है कि अगर कोई ग्रे एरिया है, अगर कोई चीज़ क्लेरिफाइड नहीं है, तो वो वहाँ पर जाकर लैंड जो है वो हड़प लेगी। उसके बाद आपको वो सारी चीज़ों को सॉल्व करने में बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है। फ़िलहाल भारत के पास दो ऑप्शंस हैं, एक तो है कि हम एक प्रकार की वॉर की शुरुआत कर दें या फिर जो जैसे हैं वैसा एक्सेप्ट कर लें। अब डेफिनेटली ऐसा तो नहीं होगा क्योंकि अब इसमें पॉलिटिक्स और बहुत सारी चीज़ें भी काम करने लगी हैं। एनीवे, तो इसका कोई क्या सॉल्यूशन है? इसका सॉल्यूशन यहाँ पर इस आर्टिकल में ये बताया है कि हमें इंटेलिजेंस गैदरिंग और इंटेलिजेंस को प्रोसेस करने की जो एक सिस्टम है उसको हमें फिर से देखना चाहिए, रिहॉल करना चाहिए। और अगर कोई भी ऐसी चीज़ डिटेक्ट होती है तो उसके ऊपर क्विक एक्शन लेना जो है ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। दुश्मन आपके ऊपर अटैक करे उससे पहले आप अटैक करें या फिर उस एरिया को डोमिनेट कर लें, तो that will be a good strategy rather than कि वो यहाँ पर आए उसके बाद नेगोशिएशन करे और उसके बाद उनको वहाँ से निकाले, तो ये बहुत बड़ा एक नुकसान और वेस्ट ऑफ एनर्जी भी हो जाएगी।
तो यही बात इस पर्टिकुलर चीज़ में बताई है कि जो पुराना तरीका था हमारा सोचने का, उस तरीके से नहीं, हमें नए तरीके से सोचना पड़ेगा। लास्ट जो आर्टिकल है ये किसानों के साथ जुड़ा हुआ है, रीडिफाइनिंग फार्मर। फार्मर की एक डेफिनेशन जो है ये भी थोड़ी बहुत डिफिकल्ट नज़र आए। वैसे अगर मैं आप पूछूं आपको किसान, तो आप कहेंगे कि किसान तो किसान होता है, उसमें क्या डेफिनेशन। लेकिन अभी 110 करोड़ का स्कैम सामने आया है पीएम किसान में। ये तमिलनाडु की बात है। नो डाउट पीएम किसान और पीएम किसान क्रेडिट कार्ड ने डायरेक्टली इनडायरेक्टली बहुत सारे किसानों की मदद की है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र इसमें किए जाते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमारे देश में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास ज़मीन है। मान लीजिए उनके पास ये ज़मीन का टुकड़ा है, मिस्टर एक्स की ये ज़मीन है, मिस्टर एक्स जो हैं उनकी एक फैक्ट्री भी है। अब खेती बाड़ी उनके फादर या फिर ग्रैंडफादर करते थे, उनको इतना कोई ख़ास इंटरेस्ट नहीं है, तो वो क्या करेंगे, मिस्टर वाई को बुलाएंगे और कहेंगे कि आप मेरी खेती बाड़ी जो है उसकी देखभाल कीजिए, आप उसमें सारी चीज़ें कीजिए, जो भी इसमें प्रोडक्शन होगा तो फिफ्टी परसेंट मेरा और फिफ्टी परसेंट आपका, राइट। तो ऐसी एक डील हो जाती है। फिर मिस्टर वाई इसके ऊपर काम करते हैं। मान लीजिए कि साल के अंत तक इस ज़मीन ने दस लाख रुपए कमा कर दिए, तो पाँच लाख मिस्टर एक्स के, क्योंकि वो इनके मालिक हैं, और पाँच लाख रुपए मिस्टर वाई के हो जाएंगे। लेकिन सरकार की नज़र में किसान कौन है? सरकार की नज़र में किसान है मिस्टर एक्स, राइट, क्योंकि एक्स के नाम की ज़मीन है। तो इसमें भी एक बदलाव की आवश्यकता है, क्योंकि सारा खर्च जो है वो मिस्टर वाई करेगा, रिस्क उठाएगा mister Y, right, rent पे करेगा या फिर प्रॉफिट में शेयर देगा, सब्सिडीज़ और ये सारी चीज़ों का सपोर्ट उसको नहीं मिलेगा। अगर उसको पैसे चाहिए तो फिर उसको मनी लेंडर के पास जाना पड़ेगा। तो टेनेंट फार्मर जो हैं उनको ये सारे बेनिफिट्स नहीं मिलते हैं, और इसकी वजह से सबसे ज़्यादा अगर आप देखें एनसीआरबी का डेटा, तो टेनेंट फार्मर जो है मिस्टर वाई टाइप के जो लोग हैं, इनकी इनके ऐसे किसानों की आत्महत्या के रेट जो है वो बहुत ही ज़्यादा है। तो सेवेंटियथ राउंड जो कंडक्ट किया गया था बाई एनएसएसओ, इसमें सिचुएशन असेसमेंट सर्वे किया गया, seventieth round of situation assessment survey. तो इसमें डेफिनेशन को चेंज की, इसमें डेफिनेशन को ब्रॉड की कि अगर आपकी एक 365 डेज़ की इनकम तीन हज़ार रुपये से ज़्यादा खेतीबाड़ी से आ रही है, या फिर आप एलाइड एक्टिविटी में इसको और ज़्यादा रिफाइन किया गया, बड़ा बनाया गया, you know कि किसान कौन है। तो किसान अगर एलाइड एक्टिविटीज़ में जुड़ा हुआ कोई व्यक्ति है, जैसे कि पशुपालन, राइट, पोल्ट्री एक्सेट्रा, तो इनको भी किसान की कैटेगरी में लिया गया। लेकिन आज भी बेनिफिट्स जो हैं उनको नहीं मिलते हैं। तो we need to broaden this definition, कि इस डेफिनेशन को और ज़्यादा ब्रॉड करना चाहिए हमें। जो टेनेंट है वो फिर जो मजदूरी का काम करता है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कॉन्ट्रैक्ट ऐसा नहीं रखते हैं, लेकिन वो सिर्फ खेत मजदूर हैं, तो उनको भी कोई बेनिफिट्स नहीं, वो सबसे गरीब हैं हमारे देश में, तो उनकी मदद भी हो सके। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए सरकार को डेफिनेशन को ब्रॉड करके उन तक सपोर्ट पहुंचाना चाहिए। And that's everything in today's discussion dear friends. आज थोड़ा रीशेड्यूल करना पड़ा मुझे, right. I think I am one hour one hour जितना आज रीशेड्यूल या फिर एट फोर्टी फाइव की जगह आपको नाइन फोर्टी फाइव को ये लेक्चर मिल रहा है, तो सॉरी अबाउट दैट, लेकिन I was doing research on a particular topic, तो इसकी वजह से थोड़ा टाइम uh, जो है इसमें कंज्यूम हो गया। And you know I think कि थोड़ा रिसर्च में अगर समय और जाता है तो दैट्स गुड थिंग। फिर uh, जल्दी डिलीवर करने के चक्कर में अगर क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, you know. So anyway, enjoy your studies. और डेली फाइनेंशियल न्यूज़ एनालिसिस के बारे में एक अपडेट दे दूं। कल बहुत ही बिजी थे हम, राइट, एज अ टीम, तो कल ये चीज़ नहीं हो पाई डेली फाइनेंशियल, लेकिन आज I will try my level best के नाइन्थ और टेंथ ये दो लेक्चर्स जो हैं आज का और येस्टरडे का लेक्चर, ये दोनों मैं आज डिलीवर करने की डेफिनेटली, नाइन्थ का तो आपको डेफिनेटली मिल ही जाएगा, लेकिन मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं टेंथ सितंबर का डेली फाइनेंशियल न्यूज़ एनालिसिस भी आज ही डिलीवर कर दूं। Enjoy your studies, God bless you all, जय हिंद।